Hello everyone, welcome to our channel. कल हमारा जो telegram group है जिसका नाम है sociology dot net, उस पर मैंने फिर से क्विज़ कराई थी। आप देख सकते हैं ये हमारा मेन ग्रुप है। आप लोग काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि ग्रुप में कैसे ऐड होना है, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसके अलावा आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं sociology dot net, ठीक है, इस नाम से सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये है हमारा मेन ग्रुप और इस पे जब आप इसमें ऐड हो जाएंगे तो उसमें आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, एक होगा म्यूट, एक होगा डिस्कस। तो जब आप इस ग्रुप में आएंगे तो जो डिस्कस वाला ऑप्शन है उसको आपको क्लिक कर देना है, तो आप जो हमारा डिस्कशन वाला ग्रुप है उसमें ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो वहाँ से आप डिस्कशन वगैरह में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कुछ भी मुझसे पूछ सकते हैं, कोई भी पर्सनल एडवाइस ले सकते हैं रिलेटेड टू एग्ज़ाम्स, आपकी प्रिपरेशन से रिलेटेड, एंड जो भी क्विजेज़ वगैरह होती हैं तो उनमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये है मेन ग्रुप और इससे रिलेटेड एक है डिस्कशन ग्रुप जिसका नाम है sociology my passion, ठीक है। तो आपको अगर सर्च करना है तो वहाँ पे आप डालेंगे sociology dot net और आपको ये ग्रुप मिल जाएगा टेलीग्राम पे, या फिर लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से भी आप इसको कर सकते हैं। तो अब देखते हैं क्विज़ के कुछ क्वेश्चंस, क्योंकि काफ़ी सारे लोग इसमें ऐड नहीं हैं तो उन लोग को भी ये क्वेश्चंस प्रोवाइड हो जाए, इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो शुरू करते हैं। तो ये है हमारा डिस्कशन ग्रुप जहाँ पे हम लोग क्विजेस वगैरह या फिर कोई भी डिस्कशन होता है तो वो करते हैं, sociology my passion. तो आप जब मेन ग्रुप में ऐड होंगे तो वहाँ पे आप जब डिस्कस का जो बटन है उस पर क्लिक करेंगे तो आप इस ग्रुप में आ जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन था, पॉटलक जो प्रथा है ये किस tribe में पाई जाती है, किस जनजाति में पाई जाती है? आपके ऑप्शन थे टोडा, बैगा, भुइया और कमार। तो इसका कुछ लोगों ने सही किया था, काफ़ी सारे लोगों ने इसका गलत आंसर किया था। तो इसका जो राइट आंसर है वो है बैगा जनजाति, ठीक है। प्रदर्शनकारी उपभोग का सिद्धांत किसने दिया था? प्रदर्शनकारी उपभोग का जो थियोरी है ये किसने दिया था? आपके ऑप्शन थे Pareto, Daniel Lerner, Thorstein Veblen and Gramsci. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा थर्स्टन वेबलेन, ठीक है। अगला क्वेश्चन था डेवलपमेंट की जो sociology है वहाँ से रिलेटेड, वर्ल्ड सिस्टम थियरी ये किसने दी थी? विश्व व्यवस्था सिद्धांत। आपके ऑप्शन थे Samir Amin, Gunnar Myrdal, Wallerstein and A G Frank. तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा वॉलरस्टीन ने दिया था विश्व व्यवस्था सिद्धांत, वर्ल्ड सिस्टम थियरी। इसको अगर आपको डिटेल में समझना है तो जो मैंने एक विकास का समाजशास्त्र करके वीडियो बनाई है, अभी मैं आपको दिखा दूंगी, तो वो आप देख लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, वहाँ से आपको ये सारी थियरीज क्लियर हो जाएंगी।
अगला क्वेश्चन था, ये भी विकास के समाजशास्त्र से ही था। क्वेश्चन था, प्रसरण प्रभाव को आधुनिक वैश्विक अर्थव्यवस्था में किसने बताया? किसने ये चीज़ बताई है कि जो आधुनिक अर्थव्यवस्था है वैश्विक रूप में, उसमें जो कुछ पिछड़े देश हैं वहाँ पे प्रसरण प्रभाव होता है। ये प्रसरण प्रभाव क्या है, ये चीज़ मैंने डिटेल में समझाई है उसी वीडियो में, तो आप वहाँ से देख लीजिए। इसका राइट आंसर है गुन्नार मिल्डर ने ये चीज़ बताई है। एशियन ड्रामा इनकी जो बुक थी उसमें इन्होंने ये चीज़ बताई है। अगला क्वेश्चन है, भूमिका तनाव का सिद्धांत किसने दिया है? तो भूमिका तनाव रोल स्ट्रेन, ये जो थियरी है ये दी है विलियम जे गुडे ने, ठीक है। ऑप्शन थे गुडेन, हार्ट, पार्सन्स, मर्टन, लेकिन ये जो थियरी है ये विलियम जे गुडे की है। Right answer William J Goode होगा। अगला क्वेश्चन था, भूमिका संघर्ष का सिद्धांत किसने दिया है? भूमिका संघर्ष, ठीक है, रोल कॉन्फ्लिक्ट की बात हो रही है, तो भूमिका संघर्ष का सिद्धांत किसने दिया है? ये क्वेश्चन आ चुका है 2018 जुलाई में एंड इसका राइट आंसर यूजीसी ने माना था मर्टन। तो भूमिका संघर्ष का सिद्धांत किसने दिया है? मर्टन ने दिया है। ये काफ़ी सारे लोगों का सही भी हुआ था। अगला क्वेश्चन है, रुग्ण भूमिका का सिद्धांत सबसे पहले किसने दिया? जो रुग्ण भूमिका है इस थियरी को सबसे पहले किसने दिया? तो अगर पूछता है कि सबसे पहले किसने दिया तो वहाँ पे होगा आपका एंडरसन, और अगर एंडरसन ऑप्शन में नहीं है देन फिर आपका पार्सन राइट होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले पूछ रहा है प्लस एंडरसन ऑप्शन में है तो ये एंडरसन का होगा, अगर ये ऑप्शन में नहीं होते तो फिर यहाँ पे ये पार्सन्स का हो जाता। ठीक, क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति का अपनी निर्धारित भूमिका से मोह भंग होना। कोई भी पर्सन है तो उसका अपनी निर्धारित भूमिका से जब मोह भंग हो जाता है, वो अपनी जो उसकी डिसाइड की गई कि तुमको ये काम करना है, वहाँ से वो थोड़ा सा दूर होने लगता है, तो इसको हम क्या कहेंगे? भूमिका तनाव कहेंगे, भूमिका दूरी कहेंगे, रुग्ण भूमिका कहेंगे या भूमिका संक्रमण कहेंगे। तो जब वो अपनी निर्धारित भूमिका से, मतलब कि मुझे पढ़ाना है, मेरी डिसाइडेड भूमिका क्या है कि मैं आपको पढ़ाऊँ, लेकिन मैं उससे थोड़ा सा दूर होने लगती हूँ, मेरा पढ़ाने में मन नहीं लग रहा है, मैं अपनी भूमिका से दूर हो रही हूँ, तो इसको क्या कहेंगे? भूमिका दूरी। भूमिका दूरी का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? किसने दिया था? गॉफमैन। वेरी गुड। किसने दिया था? गॉफमैन दिया था। अगला क्वेश्चन है, असमान विकास सिद्धांत किसने दिया है? विकास के सिद्धांत में असमान विकास का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? ऑप्शन थे Samir Amin, Wallerstein, Andre Frank and Gunnar Myrdal. ठीक है, तो ये जो असमान विकास का सिद्धांत है ये दिया था समीर अमीन ने। इसको भी मैंने डिटेल में बताया है वही विकास का समाजशास्त्र वाली वीडियो में, तो आपको आ, समझना है तो वहाँ से देख लीजिए।
अगला क्वेश्चन है, पितृसत्ता ही महिलाओं के शोषण का आधार है, इसलिए इसको समूल नष्ट करना चाहिए, ये थ्योरी किसकी है? तो पितृसत्ता ही महिलाओं के शोषण का आधार है, इसलिए इसको नष्ट कर देना चाहिए। ये कॉन्सेप्ट किसका है? तो ये कॉन्सेप्ट है आपका जो रेडिकल वाले होते हैं। रेडिकल वाले मानते हैं कि ये जो व्यवस्था है इसका जो महिलाओं का शोषण हो रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि सत्ता पितृसत्तात्मक है, तो हमको बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए इसको। तो ये मानते हैं रेडिकल वाले। राइट आंसर डी हो जाएगा। जो सांस्कृतिक थे ये मानते थे कि जो महिलाओं के अंदर करुणा, दया, सहानुभूति है, ये उनकी शक्ति है, ना कि उनकी कमजोरी। तो ये महिलाओं के गुणों को एक नए सिरे से देखना चाहते थे, एक तरीके की धारणा बनाना चाहते थे। और जो मार्क्सवादी नारीवादी थे ये लोग कहते थे कि महिलाओं से आप फ्री में काम करवा रहे हो तो उनको पेमेंट करो, उनको पेमेंट मिलना चाहिए, ठीक है, उनको पैसे मिलने चाहिए। और जो उदारवादी नारीवादी थे ये महिलाओं और पुरुषों को अधिकारों के द्वारा समकक्ष लाना चाहते थे, मतलब कि हाँ हमको बराबरी तो देनी है महिलाओं को, लेकिन कैसे देनी है, तो हमको कानूनी और सामाजिक अधिकार देने हैं उनको कुछ, और ऐसे अधिकार मिलने से उनको क्या हो जाएगा, वो बराबर आ जाएंगे। लेकिन ये जो आमूल परिवर्तनवादी हैं ये कहते थे कि नहीं, व्यवस्था को बिल्कुल ख़त्म करो, ये व्यवस्था पितृसत्ता खत्म होगी तभी जाके क्या होगा, महिलाओं का शोषण रुकेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आमूल परिवर्तनवादी नारीवादी। अगला क्वेश्चन था, राज्य पूंजीपतियों की सहायता हेतु बनाया गया शोषण का एक माध्यम है, यह विचार किसका है? जो राज्य है ये पूंजीपतियों की सहायता के लिए बनाया गया है और शोषण का एक माध्यम है, ये चीज़ मानते थे आपके कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स मानते थे कि राज्य का कोई औचित्य नहीं है, ये सिर्फ बुर्जुआओं का एक माध्यम है कि वो लोगों पर शासन कर सके, उनका शोषण कर सके, ठीक है। तो ये मार्क्स का मानना था। अगला क्वेश्चन था, राज्य सामाजिक विचारों का अनुभाग है जिसका मुख्य कार्य है सामाजिक कार्यों में नैतिकता बनाए रखना और नियमहीनता की अवस्था को कम करना, यह विचार किसका है? तो ये चीज़ किसने बोली कि राज्य सामाजिक विचारों का एक अनुभाग है। आपके ऑप्शन थे Durkheim, Simmel, Weber and Merton. तो राज्य को सामाजिक विचारों का एक भाग माना, प्लस इसका मुख्य कार्य बताया सामाजिक कार्यों में नैतिकता बनाए रखना और नियमहीनता की अवस्था को कम करना, ये चीज़ बताई आपके दुर्खीम ने। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक, ये करेक्ट हो जाएगा। Civil society is the vehicle of bourgeois hegemony, ये चीज़ किसने कही है? जो सिविल सोसाइटी है, जो नागरिक समाज है, ये बुर्जुआओं की हेजेमनी का एक साधन है, उसको बनाए रखने का एक साधन है। ये किसने बोला है? तो हेजेमनी की बात कौन करता है? ग्रामसी। प्राधान्य की अवधारणा किसकी है? ग्रामसी की है। तो हेजेमनी की बात आ रही है तो कौन हो जाएगा? ग्रामसी हो जाएंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, सिविल सोसाइटी कमोडिटी एक्सचेंज और सामाजिक श्रम का एक भाग है। ऑप्शन थे Marx, Adam Smith, Habermas and Althusser. तो सिविल सोसाइटी कमोडिटी एक्सचेंज और सामाजिक श्रम का एक भाग है, इस चीज़ को बोला है हैबरमास ने, ठीक है। और ये क्यों है सिविल सोसाइटी? क्योंकि इससे सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, जो आ, समाज में कुछ आवश्यकताएं होती हैं व्यक्तियों की, उनकी पूर्ति होती है। तो ये कमोडिटी एक्सचेंज और सामाजिक श्रम का एक भाग है अकॉर्डिंग टू हैबरमास। अगला एंड लास्ट क्वेश्चन था, पीएम स्वनिधि योजना किसके लिए लाई गई, मतलब किसके लिए लॉन्च की गई, किसको इससे सबसे ज़्यादा बेनिफिट था, फार्मर को या फिर स्ट्रीट वेंडर्स को या फिर लेबर क्लास को या फिर वुमेन्स को। तो जो स्वनिधि योजना थी, प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना, ये लाई गई थी स्ट्रीट वेंडर, यानी कि जो छोटे छोटे रेहड़ी लगाने वाले छोटे छोटे जो विक्रेता थे, वेंडर्स थे, उनके लिए कि उनको आ, कम से कम दस हज़ार तक का लोन प्रोवाइड किया जा सके विदाउट किसी गारंटी के, ठीक है। इसको मैंने डिटेल में समझाया हुआ है, जो प्रमुख सरकारी योजनाएं करके वीडियो है उसमें, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। अब बात करते हैं ये क्वेश्चंस कहाँ से थे, कौन-कौन सी वीडियोस अगर आपको देखना है तो देख सकते हैं। तो मैंने लिंक प्रोवाइड करवाई हुई है यहाँ पे, मैं आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ। तो कुछ क्वेश्चंस थे ये unit five based on IGNOU content, ये मैंने कुछ टाइम पहले भी वीडियो डाली थी। नागरिक समाज और बाउंड्री क्या होती है, नेशन स्टेट क्या होता है, बहुत डिटेल में मैंने इसमें समझाया बहुत अच्छे से। तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ से थे। सेकेंड वीडियो जो कि आपको देखनी है, जहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं इस बार एग्जाम में, वो है ट्राइब्स, ये जनजातियाँ करके मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, आपको उधर वीडियोस में जब आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। अगली जो वीडियो थी जहाँ से क्वेश्चंस थे वो था प्रमुख चर्चित सरकारी योजनाएं और परियोजनाएं। इसमें भी काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट से करंट की योजनाओं के बारे में मैंने बताया है, तो मे भी यहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं। और एक वीडियो है sociology ऑफ डेवलपमेंट, इस वीडियो की मैं बात कर रही थी। यहाँ पे आपको डिपेंडेंसी थियरी, जो आत्मनिर्भरता सिद्धांत है, विश्व व्यवस्था सिद्धांत है, चक्रीय सिद्धांत है, असमान विकास सिद्धांत है, और ये A G Frank, Gunnar Myrdal, Samir Amin, Wallerstein, इन सभी के सिद्धांतों के बारे में आपको इस वीडियो में जाने को मिलेगा और बहुत ही अच्छे तरीके से जाने को मिलेगा। तो ये वीडियो आपको देखनी चाहिए। अगली वीडियो थी इंपॉर्टेंट फेमिनिस्ट राइटर इनके वर्क के बारे में, यहाँ से क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं, तो ये भी आपको देख लेनी चाहिए। एंड एक वीडियो मैंने बनाई थी जेंडर, लिंग और लैंगिकता करके, ठीक है। तो इसमें मैंने बताया था कि जेंडर क्या होता है और प्रमुख नारीवादी विचारधाराएं, उनकी क्या-क्या मान्यताएं हैं, वो किस में बिलीव करते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में बताई थी, तो आपको ये वीडियो देख लेनी चाहिए। एंड एक थी स्टेटस एंड रोल करके, परिस्थिति और भूमिका, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है परिस्थिति और भूमिका से रिलेटेड तो ये वीडियो भी आपको देख लेनी चाहिए। तो ये थी वीडियोस जहाँ से मैंने कल क्वेश्चंस बनाए थे। तो I hope आपको आज की वीडियो भी अच्छी लगी होगी। ऐसे ही पढ़ते रहिए, अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।